नहीं, सवाल वो नहीं है। एक तरफ सरकार आउटसोर्सिंग पर लगातार काम चला रही है, जबकि पूरा देश आउटसोर्सिंग को लगभग खत्म कर दिया है। दूसरी तरफ बेरोजगारों की फौज है पूरी देश में, और उससे कई करोड़ टाइम बिहार में बेरोजगारों की फौज है। तीसरी तरफ आप कोई भी वैकेंसी निकलती है तो आप हाई कोर्ट में जाके उसको लटका देते हैं, किसी को भेज देते हैं, फिर डबल बेंच में जाता है, तब तक बहुत लोगों का उम्र समाप्त हो जाता है और फिर बार्गेनिंग की स्थिति शुरू हो जाती है। और जो टैलेंटेड लोग हैं, जो फिजिकल, रिटर्न, बाबा, ओरल, सब चीज़ में टैलेंट है, लगभग उनकी रिजल्ट ही आउट नहीं होता है। सभी जगह सरकार और माफियाओं का और सिस्टम का खेला चल रहा है, खेला हो गई। एक लाख चौदह हजार को चार साल पहले आपने जैसे शिक्षा मित्र, आपने एक समाज सेवी संघ व्यवस्था बनाई, लेकिन काम आपने उनसे लिया बिल्कुल एज ए एक गवर्नमेंट नौकर की तरह। कोरोना में भी आपने उनसे हंड्रेड प्रतिशत काम लिया, वार्ड सदस्य लोगों ने काम किया, आप हर चीज़ों में आप उनसे वर्क लिए, जल नल योजना से लेके सभी चीज़ों में। सवाल ये उठता है कि आप ठीक है, आपने सरकारी एक्ट के तहत कोई ऐसा वैकेंसी नहीं निकाली जिससे वार्ड सचिव को आप कोई प्रतिनिधित्व करें, लेकिन यह ऑर्डर निकाल देना कि वार्ड सचिव जो पूर्व में बहाली हुए थे उसका टेन ईयर खत्म और नए वार्ड सचिव का चयन होगा, तो आप एक लाख चौदह हजार दस लाख से ऊपर वार्ड सचिव की जिंदगी, पूरी फैमिली की जिंदगी, उसके बच्चे सड़क पर आएंगे, आत्महत्या की नौबत आएगी। और दूसरी तरफ उस विभाग के जो मंत्री हैं वो अपना घाटा मुनाफा देख रहे। आगे एमएलसी का चुनाव है, सबसे ज्यादा वार्ड सचिव को वोट, वार्ड आ, के मेंबर को वोट देना है जो चुनाव जीते हैं इस बार।
अब आप कह रहे हैं अगले बार जो वार्ड मेंबर में चयन हुआ था लगभग लोग इस बार नहीं आए, तो जो वार्ड सचिव हो सकता है सामाजिक व्यवस्था के तरह जिसको वो कोऑपरेट किया होगा वो चुन के नहीं आया होगा, तो फिर उनका चयन तो वो करेंगे नहीं, तो उनकी जिंदगी गई, किसी और का करेंगे, सामाजिक, जातिगत और आर्थिक आधार पर कर लेंगे। आप सत्ता, वोट और सियासत के लिए लगभग 7 लाख से 8 लाख व्यक्ति परिवार लगा के की जिंदगी को तबाह कर रहे हैं, मजबूर कर रहे हैं आत्महत्या करने पर। कुछ लोगों को, पुराने लोगों को वार्ड मेंबर रख लेंगे, लगभग लोगों को छांट देंगे, कुछ लोग 10% लोग अदर जगह काम कर रहे हैं तो वो छोड़ देंगे। सरकार की ऐसी पॉलिसी बनती क्यों है? लोगों की जिंदगी अभी चलती ही है, अभी रेंगती ही है, बच्चे पैदा होते हैं, शादी होती ही है और फिर विश्वास और उम्मीद समाप्त हो जाता है। फिर सपना क्यों दिखाते? आप नियमित किसी भी चीज को क्यों नहीं करते हैं? आप इनसे वोट ले लिए, 1,10,000 बहाली करके आपने सभी वार्ड सचिव को राजनीतिक कामों में लगा दिया सरकार, और लगभग 10 लाख वोट तो इनके हुए, और इन लोगों ने जो अपने रिश्तेदार को प्रभावित किया तो 20 से 30 लाख वोट तो आपने ले लिया एक बार। अब इनको निकालकर दूसरों, बीजेपी की जो मंत्री हैं वो चाहते हैं मेरा वर्चस्व हो, वार्ड सदस्य को हम बोलें कि मैं तुमको मौका दे रहा हूं, तो आपके सियासत में और राजनीति में 10 लाख लोगों की तो जिंदगी गई, तो लड़ना तो होगा, आवाज तो देना होगा। ऐसा तो है नहीं कि आप कंप्लीट चयन प्रक्रिया को ही खत्म कर रहे हैं। अब पुनः वार्ड सचिव की बहाली नहीं करेंगे तो जो है और जिस समावेशी व्यवस्था के तहत वार्ड सचिव को आप बनाए थे, आप यथावत रहने दें।
नई प्रक्रिया को ना लाए। यदि आप ऐसा करेंगे, आप किसी और को लाना चाहते हैं तो और भी जगह है, लेकिन आउटसोर्सिंग को खत्म करिए, सभी तरह के नौकरी को नियमित करिए और वोट सियासत सत्ता के लिए किसी भी कीमत पर आप लोगों का इस्तेमाल मत करिए। सरकार की यह नीति कंप्लीट सियासत के लिए होती है। हम ऐसे किसी भी सरकार के आदेश का, निर्णय का विरोध करेंगे जिससे बेरोजगार बिहार, गरीब बिहार में पलायन बिरानवे लाख एक साल में होता है। खेतिहर मजदूर हैं हम, बंधुआ मजदूर हैं, दयारी मजदूर हैं, बटेदार हैं। हमारी आर्थिक स्थिति बिहार की ठीक नहीं है और उसके बाद चोट, इस चोट को रोकेंगे। इसके लिए तन मन धन सभी तरीके से हम वार्ड सचिव के परिवार के साथ खड़े होंगे। हम किसी भी ऐसे निर्णय का विरोध करेंगे जो बिहार के युवाओं की जिंदगी को, उसके उम्मीद और सपनों को सरकार के द्वारा खत्म किया जाएगा। इसीलिए 27 तारीख को जो हमने एमएसपी विशेष राज के साथ वार्ड सचिव का भी मुद्दा हम पूरे चक्का जाम करेंगे। एनएच जनवरी में रेल जाम, फिर जनवरी में बापू सभागार और 23 अगस्त को भगत सिंह के शहीदी दिवस पर गांधी मैदान में कॉल करेंगे कि दोनों भाई मिलकर बिहार का सर्वनाश कैसे किया है। एक तरफ बीजेपी, दूसरी तरफ आरजेडी। इसीलिए निर्णय संकल्प के साथ और कल 19 तारीख को बैठक है, उस निर्णय के साथ आगे बढ़ेंगे।
सत्ताईस तारीख को जो आपका बंद होगा, क्या सिर्फ एनएच होगा या
27 को एनएच, जनवरी में रेल,
ओनली एनएच? सत्ताईस को सिर्फ एनएच, Patna Patna शहरी क्षेत्र नहीं रहा, Patna शहरी क्षेत्र।
एनएच, एनएच सारे रोड, जो भी स्टेट हाईवे और रोड है, सब ब्लॉक होगा, सब ब्लॉक होगा।
ABP news आपको रखे आगे।